नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयवीर और आप देख रहे हैं Hindcam का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे soundproof canopies के बारे में। जैसे कि आप देख रहे हैं हमने एक कंप्रेसर रखा हुआ है, तो हम बात करेंगे कि soundproof canopy का डिज़ाइन प्रिंसिपल क्या होता है, क्या उसमें मटेरियल यूज़ होता है, और हम एक आपको एक make shift soundproof canopy बना के भी दिखाएंगे और देखेंगे कि इस कंप्रेसर की नॉइज़ कितनी कम होती है। हम ये डीबी मीटर यूज़ करेंगे और आपको बिना canopy के पहले मेज़र करेंगे कि ये कंप्रेसर कितनी नॉइज़ जनरेट करता है। उसके बाद जो हम अपनी टेम्परेरी canopy बनाएंगे, उसके बाद हम उस canopy का क्या असर आया तो हम दोबारा मेज़र करके देखेंगे कि ये कंप्रेसर की जो नॉइज़ लेवल है वो कितना नीचे आता है हमारी soundproof canopy की वजह से। तो पूरा सीखने के लिए कि आप soundproof canopy कैसे बना सकते हैं, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, कोई भी पार्ट मिस मत करिएगा, हो सकता है आपको इंपॉर्टेंट जानकारी मिस कर दें। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको जहाँ पे हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वहाँ पे आपको नॉइस लेवल दिखाएंगे कि मेरा जो नॉइस लेवल है क्या है, जबकि मेरा कंप्रेसर नहीं चल रहा है। उसके बाद मैं अपने इस मिनी कंप्रेसर को चलाऊंगा और फिर से हम नॉइस लेवल मेज़र करेंगे। उसके बाद मेक शिफ्ट canopy बनाएंगे और उसके बाद हम इस कंप्रेसर को उस मेक शिफ्ट canopy से ढकेंगे। उसके बाद देखेंगे कि हमारा नॉइस लेवल क्या आता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जहाँ हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वहाँ पे नॉइस लेवल क्या है। तो आप देख सकते हैं कि अभी जहाँ पे हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वहाँ पे जो साउंड लेवल है, जो नॉइज़ लेवल है वो लगभग 50 डीबी है, मतलब कि साइलेंस है यहाँ पे। तो अब हम अपना कंप्रेसर ऑन करते हैं और हम कंप्रेसर से लगभग दो फुट दूरी पे नापेंगे। ये लगभग दो फुट दूरी हो गई कि अपना नॉइज़ लेवल क्या आता है। तो दोस्तों हमने कंप्रेसर ऑन कर दिया है। आप देख सकते हैं मेरे भी वॉइस लेवल मैंने थोड़ी सी बढ़ा ली है ताकि मैं अपनी वॉइस आपको सुना पाऊँ। अब आप देख सकते हैं कि मेरा नॉइज़ लेवल कितना हो गया है। तो ये लगभग पिचासी से नब्बे के बीच में अब वो आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि ये कंप्रेसर अच्छी खासी नॉइज़ जनरेट कर रहा है। नब्बे डेसिबल नॉइज़ बहुत ही हार्मफुल मानी जाती है। तो हम देखते हैं कि हमारी जो मेक शिफ्ट canopy बनेगी उसका इस कंप्रेसर पे क्या असर आता है। तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा कि हम ये मेक शिफ्ट canopy कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बताते हैं कि सबसे अच्छा जो नॉइस रिड्यूस करने का तरीका ये है कि जो आप जो आपकी मशीनरी है, जैसे आपका कंप्रेसर है, आप उसको ब्रिक वॉल के अंदर कवर कर दें। ब्रिक वॉल के अंदर कवर करने से बहुत अच्छा आपको नॉइस रिडक्शन मिलेगा। हालांकि ब्रिक वॉल में कवर करना कभी भी प्रैक्टिकल नहीं होता है आपकी मशीनरी, जैसे कंप्रेसर है या Generator है, इस टाइप की मशीनरी के लिए। तो इस टाइप की मशीनरी के लिए जो सबसे स्टैंडर्ड जो प्रोफेशनल तरीका है आ, मेरे नॉइज़ लेवल को कम करने का, वो तरीका है ग्लास वूल या मिनरल वूल यूज़ करके। तो ग्लास वूल या मिनरल वूल एक मटेरियल है जो कि बहुत बारीक रेशे होते हैं और जो जो मटेरियल की डेंसिटी होती है, जो एक्चुअल डेंसिटी होती है, वो बहुत ही हाई होती है, जिससे वो अच्छी खासी साउंड अब्जॉर्ब करता है। तो ये मटेरियल मैं आपको दिखाता हूँ, ये मटेरियल कैसा होता है।
तो हम ये वाला मटेरियल यूज़ करेंगे। मैंने इसको थोड़ा सावधानी से पकड़ा हुआ है ताकि मैं इसको छूऊँ ना, क्योंकि ये मटेरियल छूने से इरिटेट कर सकता है। लेकिन आगे हम बताएंगे कि ये क्या इरिटेशन के अलावा भी हमारी सेहत को कोई नुकसान करता है। और हम अपना मेकशिफ्ट canopy बनाने के लिए अपने इस Generator को इससे कवर कर देंगे। इसको चारों तरफ से या जितनी तरफ से मैं कवर कर सकता हूँ कवर कर दूंगा और फिर हम मेज़र करेंगे कि मेरा नॉइज़ लेवल क्या आता है। तो हम आगे आपको मेकशिफ्ट canopy और इस मटेरियल के क्या कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी हैं वो भी आगे आपको बताएंगे। तो दोस्तों आइए अपनी मेकशिफ्ट canopy हम बनाना शुरू करते हैं और हम आपको साथ के साथ कुछ डिज़ाइन प्रिंसिपल के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले मेरे को जो सोर्स ऑफ नॉइज़ है उसका बेस मेरे को आइसोलेट करना है ताकि मेरे ग्राउंड में वाइब्रेशन ना फैले, क्योंकि ग्राउंड में जो वाइब्रेशन होते हैं वो भी नॉइज़ को फैलाते हैं अच्छे से। तो मैं अभी इस मेकशिफ्ट जो मेरा मेथड है उसमें मैं कार्डबोर्ड यूज़ करूँगा और मैं दो कार्डबोर्ड की अलग-अलग लेयर यूज़ करूँगा। उसके ऊपर मैं अपने इस कंप्रेसर को माउंट करूँगा ताकि जो कंप्रेसर की नॉइज़ है वो बेस में ना आए, बेस से मेरा कंप्रेसर आइसोलेट हो जाए। इस लकड़ी से अच्छा ऑप्शन होता है कि मैं यहाँ पे रबड़ के पैड यूज़ करता, लेकिन फ़िलहाल हम प्लाई बोर्ड के जो दो, दो टुकड़े यूज़ कर रहे हैं एक के ऊपर एक, ताकि अच्छे से आइसोलेट हो जाए मेरे बेस से, क्योंकि मेरा बेस भी वाइब्रेट करेगा। तो अब हम अपनी मेकशिफ्ट canopy बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम ये कार्डबोर्ड का डब्बा यूज़ करेंगे और हम इस कार्डबोर्ड के डब्बे में आप देख सकते हैं कि इसकी पांच साइड हैं, एक इसका टॉप हो गया या बॉटम हो गया और ये चार साइड हो गई। हम इन चारों साइड को और इसके जो बॉटम है या टॉप है उसको मैं अपनी इस मिनरल वूल से कवर कर दूंगा। हम दो इंच मोटी मिनरल वूल यूज़ कर रहे हैं। इसको कवर करने के बाद मैं इसको अपने इस कंप्रेसर पे रखूँगा। आप देख सकते हैं मेरा कंप्रेसर अच्छे से बेस से आइसोलेट हो गया है। तो दोस्तों ये मेकशिफ्ट सेटअप करने के बाद हम आपको ये भी बताएंगे कि आप प्रोफेशनल लेवल पे एक soundproof canopy किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। साथ के साथ जो हम अपनी मेकशिफ्ट canopy बनाएंगे उससे मेरे नॉइज़ लेवल कितना कम होता है। तो आप कहीं जाइएगा मत। शुरू करते हैं मेकशिफ्ट canopy बनाना। उसके लिए मैं ग्लव्स का यूज़ करूँगा क्योंकि ये मटेरियल मेरी स्किन में इरिटेशन पैदा कर सकता है। इस मटेरियल को आप जैसे फाइबर ग्लास है तो कांच के बहुत ही बारीक खिंचे हुए रेशे होते हैं धागे की तरह, और ये मेरी स्किन में घुस के इरिटेशन कर सकते हैं। तो हमने बताया था कि हम बताएंगे कि क्या ये मेरी सेहत के लिए भी हानिकारक है। तो ये मटेरियल किसी तरह का वीओसी या हार्मफुल गैस जनरेट नहीं करता है। हालांकि अगर इसकी डस्ट है, अगर आप उसको ब्रीद कर लो तो आपकी सांस की नली में भी इरिटेशन हो सकती है। साथ ही अगर आप इसको छुएंगे तो आपकी स्किन में भी इरिटेशन आएगी। तो हम ये छूने के लिए वूलन ग्लव्स का यूज़ कर रहे हैं। सबसे पहले हम बेस बनाएंगे और अब हम इन चारों दीवारों को कवर कर देंगे, चारों वॉल्स को कवर कर देंगे।
दोस्तों, अभी हम बहुत छोटे लेवल पे कर रहे हैं। अगर आप इसको प्रोफेशनल लेवल पे करें तो अच्छी क्वालिटी के ग्लव्स यूज़ करें, साथ ही साथ अपने चेहरे पे मास्क भी लगाएं। तो हमने इसको अच्छे से कवर कर दिया है। अब हम सेलो टेप की सहायता से इसको चिपका देंगे और इसको इसके बाद अपने कंप्रेसर पे रख के दोबारा हम अपना नॉइज़ लेवल नापेंगे। तो दोस्तों, हमने अपनी मेक शिफ्ट canopy बना ली है। हमने इसके चारों तरफ सेलो टेप से इसको सिक्योर कर दिया है। तो ये हमारी टेम्परेरी canopy बन गई है। अब हम इसको कंप्रेसर के ऊपर रखते हैं। तो हमने अपने कंप्रेसर के बेस को पहले ही आइसोलेट कर दिया था और हमने अपनी जो मेक शिफ्ट canopy बनाई है उससे हमने अपने कंप्रेसर को ढक दिया है। अब हम इस कंप्रेसर को रन करेंगे और फिर से देखेंगे कि क्या डीबी लेवल आते हैं और हमारा कितना डीबी लेवल कम आया। तो एक बार फिर से हम इस एरिया का साउंड लेवल मेज़र करते हैं कितना है। तो लगभग ये 50 से 55 के बीच में है। अब हम अपना कंप्रेसर ऑन करेंगे और फिर देखते हैं कि क्या साउंड लेवल जनरेट होता है इस बार canopy के साथ। तो दोस्तों, मैंने कंप्रेसर को ऑन कर दिया है और अब देखते हैं कि साउंड लेवल क्या आ रहा है। तो जो हमने मेक शिफ्ट canopy बनाई वो 20 से 25 डीबी की नॉइज़ का रिडक्शन कर रही है बड़े आराम से। तो ये बिल्कुल ही मेक शिफ्ट canopy थी। आगे हम आपको ये भी बताएंगे कि जो प्रोफेशनल लेवल पे canopy बनती है, जो प्रोडक्शन लेवल की canopy बनती है, वो कैसे बनती है, और आगे के वीडियो में हम वो canopy आपको बना के भी दिखाएंगे। तो हम आपको थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे कि जो प्रोफेशनल लेवल पे canopy बनती है वो कैसे बनाई जाती है। तो दोस्तों, जो प्रोफेशनल लेवल पे canopy बनती है उसमें जो मेरा कार्डबोर्ड हम यूज़ कर रहे हैं, कार्डबोर्ड की जगह हम एमएस का यूज़ करते हैं और एमएस को जनरली पेंट या पाउडर कोट किया जाता है और उसके अंदर की साइड एक, डेढ़ या दो इंच मोटी लेयर बिछाई जाती है इसी ग्लास या मिनरल वूल की। और जैसे हमने सेलो टेप यूज़ करी तो सेलो टेप यूज़ ना करके एक दूसरी दीवार बनाई जाती है या लोहे की जाली से उसको ढका जाता है ताकि वो अपनी जगह पे जमा रहे। लेकिन इतना सिंपल बात नहीं है कि मैं अपने कंप्रेसर को या Generator को या अपनी मशीनरी को बस चारों तरफ या पांच तरफ, तरफ या छः तरफ से कवर कर दूं, क्योंकि जो मेरा कंप्रेसर है वो हीट भी पैदा करेगा या जो मेरा इंजन है उसको फ्रेश एयर भी चाहिए और उसको एग्जॉस्ट भी करना है। तो ये एक डिज़ाइन चैलेंज है कि मैं फ्रेश एयर कैसे लूँ और मैं अपने जो हॉट एयर है उसको एग्जॉस्ट कैसे करूं, या जो मेरे इंजन की एग्जॉस्ट है उसको मैं बाहर कैसे निकालूं बिना साउंड को बढ़ाए। तो हम आने वाले वीडियो में आपको वो वाले डिज़ाइन प्रिंसिपल भी बताएंगे कि जो मेरे वेंटिलेशन है या जो मेरा एयर इनटेक है वो किस तरह से इस तरह की canopy में डिज़ाइन होता है। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही बड़ा कंप्रेसर है। तो हम इस पूरे कंप्रेसर को कवर करके एक soundproof canopy बनाएंगे और साथ ही साथ कंप्रेसर बहुत सारी हीट भी जनरेट करता है। इस कंप्रेसर में 11 किलोवाट की मोटर लगी हुई है, तो ये 11 किलोवाट के बराबर हीट भी जनरेट करता है।
तो हम इस कंप्रेसर के लिए फ्रेश एयर इनटेक और जो मेरी हॉट एयर होगी उसका एग्जॉस्ट भी आपको बना के दिखाएंगे। तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम अगले चैनल में बताएंगे कि आप इस Generator के लिए किस तरह से एक soundproof canopy तैयार कर सकते हैं। तो हम आपको पूरी canopy स्टार्ट टू एंड आपको डिज़ाइन करके दिखाएंगे और मैन्युफैक्चर करके दिखाएंगे कि इस कंप्रेसर में कितना डीबी लेवल मेरा नॉइज़ कम आता है। तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर आप किसी तरह की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या इंजीनियरिंग के छात्र हैं तो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आगे हम इसी तरह की इंपॉर्टेंट जानकारी समय समय पे आपको देते रहेंगे। हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.